hazrat ali ki anguthi aur ek sher ka waqia। प्यारे दोस्तों, जैसा कि हम और आप सब जानते हैं कि hazrat ali रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को शेर खुदा भी कहा जाता है और मुश्किल कुशा भी कहा जाता है। शेर खुदा आपका लक़ब है और मुश्किल कुशा आपको आपके सभी अकीदतमंद और चाहने वाले पुकारते हैं, क्योंकि आप हर किसी की मुश्किल में काम आते हैं। जहां उम्मीद ख़त्म होती है वहां अली की मोहब्बत काम आती है, इसमें कोई शक नहीं है। hazrat ali रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के नाम से ही हम सब की मुश्किलें आसान हो जाती हैं, हम सब के बिगड़े काम बन जाते हैं। ये शान और मर्तबा है मौला अली का। वैसे तो hazrat ali रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का हर waqia ही ईमान को ताज़ा करता है। एक दिन सैयदना hazrat ali रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तशरीफ़ फरमा थे, तभी एक शख्स hazrat ali रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बारगाह में हाजिर हुआ और अदब के साथ कहने लगा, या अली, मैं सफ़र में जाने वाला हूँ और रास्ते में एक जंगल से भी गुजरना है। जंगल के शेर दरिंदे और जंगली जानवरों का खौफ है मुझे। या अली, मैं क्या करूं? उस शख्स की बात सुनकर मौलाए कायनात सैयदना hazrat ali रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपनी दस्ते मुबारक में जो अंगूठी पहने थे उसे निकालकर उस शख्स को दे दिए और फरमाया, ऐ शख्स, अगर तुम्हारे सफ़र में कोई शेर या दरिंदा आए तो उसको तुम ये अंगूठी दिखा देना और उसे ये अंगूठी दिखाकर कहना कि ये अंगूठी अली इब्ने अबी तालिब की है। वो शख्स hazrat ali रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की अंगूठी लेने के बाद सफ़र के लिए रवाना हो गया और सफ़र में जा रहा था तो वो जंगल भी रास्ते में आया जिसका उसे खौफ था। वो जानता था जंगल के बारे में कि यहाँ खूंखार जंगली जानवर हैं, और जब वो जंगल में से गुजरने लगा तो रास्ते में उसके शेर आ गया। जैसे ही उस शख्स ने शेर को अपने पास आता देखा तो डर गया। उसने ये समझ लिया कि अब ये शेर मुझे जिंदा नहीं छोड़ेगा, लेकिन उसे तुरंत hazrat ali रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की वो बात याद आ गई और उसने उस अंगूठी को निकालकर उस शेर के सामने किया और कहा कि ये अमीरुल मोमिनीन मौलाए कायनात सैयदना hazrat ali रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की है। शेर ने जब उस शख्स की बात सुनी और मौला अली की उस अंगूठी पर उसकी नजर गई तो शेर ने आसमान की तरफ अपना सर उठाया और जोर से आवाज लगाई और फिर उस शेर ने जमीन की तरफ अपना सर किया और उसके बाद आवाज लगाई और फिर इसी तरह मशरिक और मगरिब की तरफ उसने अपना मुंह करके आवाज लगाया और उसके बाद वो शेर भागता हुआ जंगल के अंदर चला गया और वो शख्स hazrat ali की मुबारक अंगूठी की ये करामत देखकर हैरान हो गया था और शेर का ये मामला भी देखकर हैरान हो चुका था। आखिर माजरा क्या है? दाएं बाएं और सभी ओर मुंह करके आवाज क्यों लगाई वह इस मुबारक अंगूठी को देखकर भाग कैसे गया? उसके बाद उसने सफर मुकम्मल करने का इरादा किया और इसके बाद उसे रास्ते में कोई रुकावट नहीं मिली। इसी तरह वो सफर से वापस भी आया। उसके बाद उसे अपने पूरे सफर में कोई भी खतरा नजर नहीं आया और उसने आराम से अपना सफर पूरा कर लिया। और जब वो सफर से वापस आया तो वो मौलाए कायनात सैयदना hazrat ali रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बारगाह में हाजिर हुआ। उसने बड़े ही अदब के साथ hazrat ali को सलाम करने के बाद उसने कहा, या अली मेरे साथ ऐसा ऐसा मामला पेश आया। उसने शेर का पूरा waqia hazrat ali को सुनाया और बताया कि शेर ने हर तरफ अपना मुंह करके तेज आवाज़ें लगा रहा था। अपने सफ़र का पूरा waqia hazrat ali को बताया। उस शख्स की बात सुनकर हज़रत इमाम अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया, ए शख्स, उस शेर ने आसमान की तरफ जब अपना चेहरा किया तो उसने ये कहा था कि कसम है उसकी जात की जिसने आसमान को कायम, और उसके बाद जब उसने ज़मीन की तरफ अपना चेहरा किया तो उसने कहा कसम है उस जात की जिसने इस ज़मीन को बिछाया, और जब उसने मशरिक और मगरिब की तरफ मुंह करके आवाज़ लगाई थी तो उसने ये कहा था कि कसम है उस जात की जिसने मशरिक से सूरज निकाला और मगरिब में डुबो दिया। मैं उन शहरों में नहीं रहूंगा जहां पर मेरी शिकायत हज़रत मौला अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से की जाए। सुभान अल्लाह।